नमस्कार आप देख रहे हैं बोल्सकाय मैं हूँ आपके साथ पूजा वशिष्ट अक्सर ऐसा होता है कि हम बाजार से दर्जनों अंडे खरीद कर ले आते हैं और जब उन्हें बनाने के लिए तोड़ते हैं तो वो खराब निकल जाते हैं कई बार हम कई दिनों तक अंडों क स्टोर कर लेते हैं और बाद में समझ नहीं आता कि अंडे खराब है या नहीं ऐसे में अगर हम अच्छे और सड़्चों के पहचान करना सीख जाएं तो हमारी समस्या काफी हद तक हल हो जाएं आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि अंडे कितने दिन में खराब हो जाते हैं फ्रिज में रखे अंडे अगर आप अंडो को फ्रिज में स्टोर कर रहे हैं तो इसकी लाइफ एक महीने तक की हो सकती है जबकि अगर आप अंडे को बाहर रखते हैं तो ये साथ दिनों में ही खराब हो जाते हैं लेकिन आपको ये जानना भी जरूरी ह कि आपके खरीदने से पहले अंडे कितने दिनों तक शौप में रखे होते हैं ऐसे में खराब अंडे की पहचान शिरू में ही कर लेना बहतर होता है अंडों की जाच करने के लिए आप एक बरतन में पानी भरें और इसमें अंडे को बिना फोड़े डुमोएं अगर अंडा पानी के नीचे जाकर सीधा लेट जाए तो समझ जाएं कि अंडा ताजा है पुराना या बासी अंडे पानी के बरतन में नीचे जाकर खड़े हो जाएंगे अगर अंडा पानी के ऊपरी सतह में तैरने लगे तो समझ ये आपका अंडा खराब है और इसे तो रंत फेंग दे वहीं अगर अंडे को फ्रिट से निकाल कर बाहर रख दिया गया है और 2-4 घंटे तक ये रूम टेंपरेचर पर रह गया है तो ये संक्रमेत हो सकता है इसे इस्तेमाल ना करें फिलालेस जानकारी में इतना ही ऐसी ही वीडियोस के लिए चैनल बोल्ड़ काई सब्सक्राइब करें